क्यों ऐसा करता है?
के बात के समझा रहा तो सुनिए ना।
अपना अगर एक बार बात बोले तो वही बात है, एक सौ बार बोले तो वही बात है। समझने की कोशिश
अपना अपना काम करिए।
बैठना चाहिए आप लोग। हाँ बोलिए।
हम पहली बार इस गांव में हैं।
नहीं, पहली बार नहीं, लेकिन अभी अभी चुनाव है, आप क्यों आए किसी के फेवर में सर?
अभी हम जा हम आज
अरे ए, ए, क्यों आए हैं? हो गए, ए, ए, नहीं आना चाहिए, नहीं, एकदम नहीं, एकदम।
बिहार के sheikhpura जिले में नीतीश सरकार के मंत्री का जबरदस्त विरोध देखने को मिला। गांव वालों ने मंत्री जी को खूब खरी खोटी सुना दी, जिसके बाद क्या था, मंत्री जी को उल्टे पांव वापस लौटना पड़ा। दरअसल आपको बता दें कि बिहार में पंचायत चुनाव हो रहे हैं। कई चरणों के चुनाव संपन्न हो गए और कुछ चरणों के बचे चुनाव आगे आने वाले समय में होने हैं। दरअसल मामला है बिहार के sheikhpura जिले के, जहां ग्रामीण विकास मंत्री shravan kumar एक व्यक्ति विशेष के पक्ष में वो गांव पहुंच गए, जहां गांव वालों ने आरोप लगाया कि दस सालों से गांव में कोई विकास नहीं हुआ। गांव वालों ने मुखिया के खिलाफ भी जमकर नारेबाजी की, साथ ही साथ मंत्री जी को भी खूब खरी खोटी सुना दी। तस्वीरें आपके सामने हम रख रहे हैं, देखिए किस तरह से मंत्री shravan kumar जब sheikhpura जिले के गांव पहुंचे तो वहां गांव वालों ने मंत्री जी से पूछा कि आप यहां कैसे पहुंच गए। मंत्री जी हालांकि समझाने लगे, लेकिन गांव वालों ने जबरदस्त विरोध कर दिया। पंचायत चुनाव हो रहे हैं और पंचायत चुनाव में प्रचार प्रसार भी कई जगह पर जारी है और इसी को देखते हुए जब उसी वक्त shravan kumar नीतीश सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री हैं, वो पहुंचे तो ये आरोप लगा कि वो किसी व्यक्ति विशेष के पक्ष में प्रचार करने पहुंचे हैं, जिसके बाद जब विरोध हुआ तो मंत्री जी को फिर उल्टे पांव वापस लौटना पड़ा। दरअसल बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री shravan kumar अचानक से एक व्यक्ति विशेष के पक्ष में sheikhpura सदर प्रखंड के कोसरा पंचायत अंतर्गत जीएन बीघा गांव पहुंच गए। मंत्री के गांव पहुंचते ही ग्रामीण उग्र हो गए और मुखिया के खिलाफ जमकर नारेबाजी की, साथ ही मंत्री को भी खूब खरी खोटी सुना दी। ग्रामीणों का आरोप है कि दस सालों में पंचायत और गांव में विकास नहीं किया गया। ग्रामीणों का यह भी आरोप है कि मंत्री एक व्यक्ति विशेष प्रत्याशी के पक्ष में गांव भ्रमण करने पहुंचे, जिसको लेकर उन लोगों ने मंत्री का भी विरोध किया। वहीं इस संबंध में ग्रामीण कार्य विभाग के मंत्री shravan kumar ने कहा कि अपने निजी काम से वह जनता दल यूनाइटेड के पूर्व जिला अध्यक्ष डॉक्टर अर्जुन प्रसाद की धर्मपत्नी का कुशल क्षेम जानने पहुंचे थे, जबकि इस गांव से भी उनका काफी लगाव है, इसलिए यहां अचानक पहुंच गए।
वहीं ग्रामीणों के विरोध को देखते हुए मंत्री जी जल्द ही गांव से चले गए, जबकि उन्होंने कई बार ग्रामीणों से शांति बरतने की अपील भी की थी, लेकिन ग्रामीण लगातार स्थानीय मुखिया प्रतिनिधि निवास सिंह का विरोध कर रहे थे। गांव वालों का आरोप था कि दस सालों में पंचायत में कोई तरह का विकास नहीं हुआ और अब जब पंचायत चुनाव हो रहे हैं तो बिहार सरकार के मंत्री shravan kumar किसी व्यक्ति विशेष के पक्ष में प्रचार करने के लिए गांव पहुंच गए। ये आरोप लगा, जबरदस्त विरोध हुआ, खरी खोटी सुनाई गई और फिर क्या था, shravan kumar कहते रहे कि शांति बनाए रखे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जबरदस्त विरोध करने के बाद मंत्री shravan kumar वापस लौट गए। इन तस्वीरों के साथ छोड़े जाते हैं आपको, जब shravan kumar वो गांव पहुंचे तो किस तरह से विरोध का सामना करना पड़ा, देखिए इन तस्वीरों को।
क्यों ऐसा करता है?
के बात के समझा रहा था, सुनिए।
अगर एक बार बात बोले तो वही बात है, एक सौ बार बोले तो वही बात है। समझिए कोशिश,
अपना अपना काम करिए।
आप इस चुनाव में क्यों इस समय समय आए किसी पार्टी के किसी भी मुखिया कैंडिडेट की चाहिए आप लोग? हाँ बोलिए।
पहली बार इस गांव में है।
नहीं, पहली बार नहीं, लेकिन अभी अभी चुनाव है, आप क्यों आए किसी के फेवर में सर?
आज फेवर
फेवर ही है सर, ये ये फेवर ही है। दस दिन चुनाव में है सर, दस दिन फेवर ही है, ये फेवर ही है सर, आपको नहीं आना चाहिए, नहीं आना चाहिए।
अरे ए ए छोड़िए, चलिए हो गए। ए ए
नहीं आना चाहिए, नहीं एकदम एकदम।
ए ए
बात के समझा दिए तो नहीं सुन रहे।
है ना।